नमस्कार मित्रों, मैं हूं नाइटन भानु और आपका इस चैनल पर स्वागत है। मित्रों, छोटा सा एक मैंने क्वेश्चन डाला था कि कुछ आप चाहते हैं कि नहीं वीडियो मैं इस पर बनाऊं या नहीं, ठीक है। मॉक टेस्ट है बेसिकली BPSC TRE computer science के लिए। तो कुछ छोटे से परिवार, छोटा सा परिवार है अपना अभी, तो उसमें कुछ लोगों ने बोला कि सर बनाइए, तो चलिए ठीक है। तो हम पहला मॉक लेकर के आए हैं। एक्सप्लेनेशन कम ही रखेंगे इसमें, क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस रहेगा। मॉक है मतलब मान के चल रहे हैं कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, ठीक है। बाकी क्वेश्चन के थ्रू जो भी समझने का होगा, जो भी थोड़ा बहुत बताने का होगा, वो मैं आपको बताते चलूँगा, ठीक है। और हाँ, एक और चीज़, किसी भी चीज़ पर आपको डाउट हो तो आप कमेंट में डाल दीजिए, मैं अगले वीडियो में सब कमेंट्स के हिसाब से जो भी डाउट्स होंगे उनको क्लियर करता चलूँगा, ठीक है। तो चलिए आ जाइए BPSC tree C S mock test one, ठीक है। टॉपिक कौन सा है? Topic C++ programming, जिससे बाईस सवाल अब तेईस सवाल आया था, वो वाला अपना है, ठीक है टॉपिक। तो उसी को हम लोग पकड़ के चलेंगे और कोशिश करेंगे जितना ज़्यादा कवर कर सकें, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फेवरेट टॉपिक लग रहा है बीपीएससी का, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल, wrapping data and its related functionality into a single entity is known as, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? रैपिंग डेटा की जैसी बात आ गई तो मतलब इनकैप्सुलेशन की बात कर रहे हैं, मतलब कैप्सूल बनाते हैं ना अपन, ठीक है। वो दवाई खाया होगा ना अपने कैप्सूल वाला, तो इनकैप्सुलेशन उसी से आप पता कर सकते हैं कि उसको कैप्सूल में क्या है कि बेसिकली दवाई अंदर में होता है, वो प्लास्टिक कुछ किसी काम का नहीं होता है, ठीक है, वो पिघल जाता है। तो वही यहाँ पर बात हो रहा है कि इसको रैप करके इनकैप्सुलेट किया गया हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर दो, how structures and classes in C plus plus differ, ठीक है। तो स्ट्रक्चर्स और क्लासेस जो होते हैं वो C++ में कैसे डिफर करते हैं, तो इसका जवाब है अपना A, in structures members are public by default, ठीक है। इसको आप याद करते चलिए, ठीक है ना। अब ये चीज़ें जो हैं वो अब पॉइंट टू पॉइंट आपको याद होनी चाहिए, मतलब दिमाग में एकदम सीधा क्वेश्चन देखा और चीज़ें याद होनी चाहिए। जैसे भी आपको याद हो, एक बार दो बार वीडियो देखिए आपको याद हो जाएगा, ठीक है। याद करने का चीज़ है, ठीक है ना। तो इसमें क्या है कि in structures members are public by default, whereas in classes they are private by default. Classes में प्राइवेट क्यों होते हैं? क्योंकि क्लास से हम क्या करते हैं, इनकैप्सुलेशन जो है हमारा उसको इंप्लीमेंट किससे करते हैं, क्लासेस के थ्रू। तो ऑब्वियसली हमको प्राइवेट रखना पड़ेगा, ठीक है ना। अगर हम पब्लिक रख देंगे तो फिर इनकैप्सुलेशन का मतलब क्या हुआ, सभी देख सकते हैं उसको, राइट। तो इसीलिए हम बोल सकते हैं classes are class, in classes they are private by default. तो अगर ये पब्लिक हमने देखा तो इसके साथ ये गलत हो गया, ठीक है। और कहाँ गया, structures can not have private members whereas classes can have, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, स्ट्रक्चर्स में तो पहले से ही पब्लिक है तो उसके प्राइवेट नहीं हो सकता, तो ऐसा कुछ नहीं है, प्राइवेट हो सकता है उसमें, ठीक है। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। What does polymorphism in OOPs means, ठीक है। तो पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब क्या होता है कि कॉन्सेप्ट ऑफ, ये अपना ए आंसर हो जाएगा, concept of allowing overriding of the functions. Basically poly मतलब क्या हो गया, पॉली मतलब एक से अधिक हो जाता है, ठीक है ना। तो जब भी आप पॉली देख रहे हैं मतलब एक से अधिक, कुछ एक तरह का चीज होगा जो एक से अधिक होगा, ठीक है। तो एक क्लास में अगर एक नाम का दो बच्चा है तो वो भी हम बोल सकते हैं कि पॉलीमॉर्फिज्म है, राइट। तो इसमें इस यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर आपका जो फंक्शन होता है वो आपका सेम नाम का होता है, लेकिन उनके रिटर्न टाइप्स अलग हो सकते हैं, ठीक है। उनके जो इंटर अपन वेरिएबल ले रहे हैं, उसको फंक्शन का कुछ भेजते हैं ना मटेरियल, तो वो मटेरियल जो है अलग अलग डेटा टाइप का हो सकता है, एक से ज़्यादा डेटा टाइप के हो सकते हैं, एक से ज़्यादा ये हो सकता है आपका एलिमेंट हो सकता है उसमें, तो कुछ भी अलग होगा, नेम सेम होगा, बाकी चीज़ सब अलग होगा, ठीक है। तो इससे रिलेटेड एक सवाल है जो हम पहले उसको देख लेते हैं, फिर हम लोग आते हैं चौथा नंबर पर, ठीक है ना। Which of the following explains the polymorphism. Polymorphism को कौन एक्सप्लेन कर रहा है? तो अभी वही कॉन्सेप्ट लगाते हैं कि सेम नाम होना चाहिए। तो देखिए फंक है, फंक वन, तो ये नहीं हो सकता, ठीक है। फंक फंक ये सेम हो गया। अब ये देखिए ये भी सेम है और अंदर वाला भी एक ही है, ठीक है। तो ये मतलब दोनों सेम ही फंक्शन हो गए, ये पॉलीमॉर्फिज्म ऐसा नहीं हो सकता ना। अब एक ही नाम के मतलब कैसे बताऊँ मैं आपको कि एक बच्चा पैदा हुआ और उसके स्टेम सेल से सेम दूसरा बच्चा पैदा कर दिया, मतलब बना दिया टेस्ट ट्यूब बेबी करके, ठीक है। तो वहाँ पर पॉलीमॉर्फिज्म नहीं हुआ वो चीज़, क्योंकि वो तो जस्ट उसका रेप्लिका हो गया, ठीक है ना। तो ये रेप्लिका हो गया, डुप्लीकेशन हो गया, ये इसको हम लोग इसलिए कट कर देंगे। यहाँ देखिए ये फंक्स है, ये भी फंक है, इसमें तीन वेरिएबल ले रहा है, यहाँ पर एक ले रहा है, ठीक है। तो ये पॉलीमॉर्फिज्म को ये करता है, ये सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए चौथा सवाल देख लेते हैं। Which concept allows you to reuse the written code, ठीक है। रीयूज द रिटन कोड मतलब एक कुछ लिखा हुआ उसको हम यूज़ करना चाह रहे हैं, तो ऑब्वियसली जो आ, कोई प्रॉपर्टी है उसको हम पाना चाह रहे हैं तो कैसे पा सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। तो पापा को प्रॉपर्टी हो तो वो हमारा हो जाएगा, राइट। तो इनहेरिटेंस के थ्रू ये हम लोग कर सकते हैं। Which of the following shows multiple inheritance. Multiple inheritance में क्या होता है ना, मल्टीपल इनहेरिटेंस में क्या होता है कि आप जो आप एक कैरेक्टर हैं, ठीक है, आप अपना जो कुछ कैरेक्टर किससे पाए होंगे, पापा से पाए होंगे, कुछ अपना कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो मम्मी से पाए होंगे, ठीक है ना। तो इसको बोल सकते हैं हम लोग मल्टीपल इनहेरिटेंस, मतलब जो भी है वो एक से ज़्यादा क्लासेस से अपना ये पा रहा है, माने प्रॉपर्टीज पा रहा है, तो उसको हम लोग इनहेरिटेंस बोलते हैं। ये किसमें अप्लाई होता है, ये देखिए ए और बी जो है दोनों ही सी को दे रहा है, यानी कि सी जो एक नया इंडिविजुअल निकल के आया है वो ए और बी दोनों से ही निकल के आया है, इसलिए इसको मल्टीपल इनहेरिटेंस बोल देंगे, ठीक है। याद करने का तरीका भी मैं थोड़ा थोड़ा बता रहा हूँ, जस्ट आपके दिमाग में सेट हो जाए तो बहुत अच्छा, ठीक है। How access specifiers in class help in abstraction, ठीक है। तो एक्सेस स्पेसिफायर कैसे हम लोग को हेल्प करते हैं, तो एक्सेस स्पेसिफायर पता है ना आपको, पब्लिक प्राइवेट जो हम लोग लिखते हैं, ठीक है ना, क्लास में क्या लिखते हैं, पब्लिक लिख सकते हैं, प्राइवेट लिख सकते हैं, तो वो कैसे हमको हेल्प कर सकते हैं। तो बेसिकली आपने अगर बाय डिफॉल्ट तो प्राइवेट ही होता है, ठीक है, तो अगर आपने उसको प्राइवेट कुछ नहीं लिखा तो मतलब क्लास के अंदर चीज़ें प्राइवेट हैं और आप उसको देख नहीं पाएंगे, तो इस यहाँ हेल्प क्या करता है ये, they allow us to show only required things to the outer world, ठीक है। तो ये बेसिकली इनकैप्सुलेट करके आप उसको एब्स्ट्रैक्ट करना चाह रहे हैं, एब्स्ट्रैक्शन करना चाह रहे हैं, ठीक है। एक्सेस स्पेसिफायर वही पब्लिक प्राइवेट वाली जो चीज़ है वो एक्सेस स्पेसिफायर है। तो अगर प्राइवेट होगा तो कुछ ही लोग देख पाएंगे, पब्लिक होगा तो सभी लोग देख पाएंगे, तो इसी तरह से वो हेल्प करता है, ठीक। C++ क्या है? C++ अब ये तो सब सीधा सीधी हमको पता है कि OOPs तो है ही है, object oriented language programming language है ही है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ आपको समझना पड़ेगा कि OOPs जो मतलब C++ जो है सो थोड़ा बीच का ये है, मतलब जो उसका जनरेशन है, जो कोडिंग का जो जनरेशन आया तो उसमें C++ कहीं बीच में लैंड करता है, जो कि स्ट्रक्चर को भी ये कर सपोर्ट करता है और OOPs तो खैर है ही है, ठीक है। तो इसलिए इसका आंसर सी हो जाएगा, ठीक। चलिए, वैसे ये इस इस तरह का ऑप्शन नहीं बनना चाहिए था, है ना। ये मतलब डी भी इसका आंसर सही हो जाता है क्योंकि ये भी है ये भी है, तो डी भी इस दोनों को लेकर के डी भी सही हो जाता है, बट ठीक है। अब मतलब ये तो मॉक टेस्ट है ना, तो आप समझ सकते हैं कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ कि इसका प्रोसीजर और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड दोनों ही को ही फॉलो करता है, ठीक है। What does modularity means? Modularity, अब सिंपल टर्म्स में आप समझिए मॉड्यूलरिटी का मतलब क्या हो सकता है। आपने मॉड्यूल सुना होगा, अलग अलग मॉड्यूल है। मान लीजिए क्राइम इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, ठीक है। अब एक ही क्राइम तो होता नहीं है, मल्टीपल क्राइम्स होते हैं, ठीक है। मान लीजिए किसी पुलिस स्टेशन में सौ क्राइम का रिपोर्ट आया हुआ है, ठीक है। तो वो क्या करेंगे, हर क्राइम के लिए अलग अलग फाइल बना देंगे। तो वो जो फाइल अलग अलग बनाया ना उसको मॉड्यूल बोलते हैं। बेसिकली क्या कर रहे हैं आप, छोटे छोटे पार्ट में एक जो क्राइम बहुत इतना बड़ा क्राइम था उसको छोटे छोटे सौ सौ छोटे छोटे पार्ट्स में आपने डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो उसी के लेकर के है sub dividing program into small independent parts, ठीक है। तो इसका ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। Which of the following features of object oriented programming is not used in C plus plus code, ठीक है। तो इसमें से कौन सा जो है फीचर, अच्छा ये फीचर्स दिए हुए हैं, इनमें से मैंने आपको ये कोड देख के बताना है कि कौन से फीचर्स इसमें एप्लीकेबल नहीं हो रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर अगर हम देख सकते हैं कि क्लास बना हुआ मतलब एब्स्ट्रैक्शन तो हो ही गया, क्लास बना तो इनकैप्सुलेशन हो गया, एंड एब्स्ट्रैक्शन आप जो है वो आपका क्लास से ही एब्स्ट्रैक्शन भी आ गया, ठीक है। इनहेरिटेंस दिख रहा है क्या, इन क्लास बी पब्लिक ए, हाँ इनहेरिटेंस भी दिख रहा है हमको, ठीक है। पॉलीमॉर्फिज्म दिख रहा है क्या? अब पॉलीमॉर्फिज्म के लिए चाहिए same number same function type का चीज़, तो वो हमको नहीं मिल रहा है, तो इसका आंसर पॉलीमॉर्फिज्म हो जाएगा, ठीक। सेम फंक्शन नाम का आपको यहाँ पर चीज़ नहीं दिख रहा है, तो ये पॉलीमॉर्फिज्म हो जाएगा। Which of the following class allows declaring only one object of it, ठीक है। तो नाम से ही पता चल रहा है इसका आंसर सिंगलटन हो जाएगा। सिंगलटन क्लास जो है सो खाली एक ही ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करने देता है, बोलता है मेरा एक ही बच्चा होगा, दूसरा बच्चा नहीं होगा। Which of the following is not a type of constructor, कौन सा कंस्ट्रक्टर का टाइप नहीं है, तो अपना फ्रेंड जो है वो कंस्ट्रक्टर का टाइप नहीं है, ठीक है। ये दोनों कंस्ट्रक्टर के टाइप्स हैं, तो ये भी याद रख लीजिए कि ये पूछ दे कि भाई कंस्ट्रक्टर कंस्ट्रक्टर कौन से हैं इसमें, तो आपको कॉपी पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर जो है वो इसका आंसर है। Which of the following is correct, ठीक है। Base class पहला स्टेटमेंट क्या है, base class pointer object can not point to the derived class pointer object, ठीक है। Derived class pointer object cannot point to the base class pointer object. A derived or a base class cannot have a pointer object, ठीक है। तो इसका आंसर, सही आंसर क्या हो जाएगा, ये बी हो जाएगा। बी क्यों हो जाएगा, डिराइव्ड क्लास का जो पॉइंटर है वो किसको पॉइंट नहीं कर सकता, बेस क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट नहीं कर सकता, ठीक है। चलिए, out of the following which is not a member of the class, कौन सा क्लास का मेंबर नहीं है, तो constant function, virtual function, friend function या मतलब एक से ज़्यादा, तो इसमें अपना यह है फ्रेंड फंक्शन, ठीक है। तो फ्रेंड फंक्शन जैसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। और मतलब फ्रेंड फंक्शन ऐसा होता है बट उसको मतलब सारे राइट्स उसके पास होते हैं, फ्रेंड फंक्शन जो होते हैं ना उनके पास सारे राइट्स होते हैं एज अ फंक्शन जो होना चाहिए, लेकिन वो जो है वो क्लास का मेंबर नहीं है। जैसे प्रेसिडेंट को बोलते हैं ना, अगर आपने थोड़ी बहुत जीएस पढ़ी हो तो president is not a member of parliament, ठीक है ना, वो एमपी है ना ये मतलब मेंबर ऑफ राज्यसभा है ना मेंबर ऑफ लोकसभा है, ठीक है, but he is a part of parliament, है ना। तो आप अगर ये समझ रहे हैं बात कि मतलब एक पार्लियामेंट में, एक पार्लियामेंट में क्या होता है, राज्यसभा होता है, लोकसभा होता है, इनके मेंबर्स को क्या बोलते हैं, एमपी बोलते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बोलते हैं, ठीक है। तो president is not a member of parliament but he is a part of the parliament, ठीक है। यहाँ पे यही बोलना चाह रहा है कि फ्रेंड फंक्शन जो है not a member of the class लेकिन it is a part of a class, ठीक है। उसके पास सारे राइट्स होते हैं बट वो मेंबर नहीं होता उसका। What is the other name used for functions inside a class, ठीक है। तो फंक्शन इनसाइड द क्लास को क्या बोल सकते हैं, मेंबर फंक्शन बोल सकते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है ये। Which of the following can not be a friend, कौन सा फ्रेंड नहीं हो सकता इसमें, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन है क्लास, ऑब्जेक्ट, ऑपरेटर, फंक्शन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। ऑब्जेक्ट जो है वो फ्रेंड नहीं हो सकता। Why references are different from pointers, ठीक है, रेफरेंसेस क्यों डिफरेंट है पॉइंटर्स से, इसके answers, reference can not be made null, reference can not be changed once initialised, no extra operator is needed for differencing differencing of a reference, ठीक है। तो अब ये तीनों चीज़ें हैं ना रेफरेंस के बारे में जो लिखी हुई हैं वो सही लिखा हुआ है, और इसी तरह पर वो माने इन्हीं बिनाहों पर वो जो है वो उसे डिफरेंस में मतलब अलग है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, more than one number D हो जाएगा। Which of the following program which of the following provides a programmer with the facility of using object of a class inside other class, ठीक है। कौन सा चीज़ है जो हमको ऐसा फैसिलिटी प्रोवाइड करता है जो कि object of a class inside other class, ठीक है। तो इनहेरिटेंस हम लोग देख चुके हैं क्या होता है, एब्स्ट्रैक्शन देख चुके हैं क्या होता है, तो ये कंपोजिशन ही इसका आंसर होगा, ठीक है। चलिए, how many types of polymorphism are there in C plus plus, तो C++ में कितने तरह के पॉलीमॉर्फिज्म होते हैं, तो दो टाइप के होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं, रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म और कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, ये दोनों आपके ये होते हैं। अब इस पे सवाल जो बेस आया है वो देख लेते हैं।
ठीक है, how run time polymorphism are implemented in C plus plus. तो C++ में कैसे हम लोग इम्प्लीमेंट करते हैं, तो इसको हम लोग इनहेरिटेंस और वर्चुअल फंक्शन को यूज़ करके रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म को हम लोग इंप्लीमेंट करते हैं। कंपाइल टाइम को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, सेम क्वेश्चन कंपाइल टाइप के लिए है, तो उसको हम लोग टेम्पलेट्स यूज़ करके करते हैं। तो ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। The run time है तो ठीक है, तो रन टाइम है तो आपको इनहेरिटेंस और वर्चुअल फंक्शन, और कंपाइल टाइम है तो टेम्पलेट है, ठीक। Which of the following is an abstract data type? Abstract data type कौन से हैं, ठीक है, इंट, फ्लोट, क्लास, स्ट्रिंग, ठीक है। अच्छा ये एक ज़्यादा आ गया, ठीक, चलिए कोई बात नहीं, इसको ई एफ कर लीजिए आप, राइट। तो कौन से हैं इसमें से, तो ये सब क्या डेटा टाइप्स हैं, लेकिन ये स्ट्रेट फॉरवर्ड डेटा टाइप्स हैं, इनमें कोई एब्स्ट्रैक्ट वाली बात नहीं है। एब्स्ट्रैक्ट एक क्लास ही जो है जो वो एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप होता है, ठीक है। कौन सा अपना classes and abstract data type. Question number 23, which concept means the addition of new components to a program as it runs? Which concept means the addition of new components to a program? ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपना, डायनामिक लोडिंग हो जाएगा, ठीक। ट्वेंटी फोर्थ सवाल देखते हैं, which of the following explains the overloading of a function? Overloading of a function, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा एडहॉक पॉलीमॉर्फिज्म हो जाएगा, ठीक है। ऑब्वियसली अभी ओवरलोडिंग ऑफ द फंक्शन जो होता है वो पॉलीमॉर्फिज्म ही हो जा होता है, बट ये बोला है कि क्या बोला है, कौन सा एक्सप्लेन करता है, तो हमारा एडहॉक पॉलीमॉर्फिज्म है, ठीक है। जो कॉन्सेप्ट आपको ना समझ में आए प्लीज़ वो कमेंट कर दीजिएगा, थोड़ा आप खुद भी ब्राउज कीजिए, और नहीं समझ मतलब अगर लगता है कि यार कौन उतना टाइम खोटा करे तो आप कमेंट कर दीजिए, इतना तो आप कर ही सकते हैं, मैं वो करके लेके आऊँगा आपके लिए, ठीक है ना। Which of the following approach is used by C plus plus? कौन सा हम लोग अप्रोच यूज़ करते हैं, top down, bottom up, left right, right left, कुछ भी, इसका बॉटम अप अप्रोच होता है, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम जो होता है ना, OOPs जो होता है, या ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज जो भी वो बोल रहे हैं आप उसको, ये क्या करते हैं, बॉटम अप अप्रोच यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा ये ये होता है, समाप्त होता है, और उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों को भी बताइए, ठीक है। छोटा ही वीडियो रखेंगे, ज़्यादा हम लोग लंबा नहीं करेंगे वीडियो को, ठीक है। बहुत छोटा वीडियो है, पंद्रह मिनट लगभग का है ये वीडियो। और आप लोगों से एक और विनती है कि मतलब जितना प्यार दिखा सकें, ठीक है, सब्सक्राइब शेयर करें। चलिए इसी के साथ आज के लिए बाय बाय। फिर आऊँगा मैं अनदर पच्चीस तीस क्वेश्चन जितना भी लगेगा कि कर सकते हैं एक बार में, वो हम कर, करते चलेंगे। आप बस बने रहिए और अपना फोकस इस पर रखिए, ठीक है। थोड़ा बहुत अभी ब्राउज़ कीजिए, थोड़ा भी थोड़ा बहुत मैं तो जितना मुझसे होगा मैं वो सारा करके दूंगा। थोड़ा ट्रैवल में मैं अभी फिर से रहूँगा तो आ, हो सकता है कि आगे पीछे वीडियोज़ हो जाएँ और मतलब ठीक है, जैसे टाइम मिलेगा मैं वापस आऊँगा। बट हाँ, एग्ज़ाम होने से पहले पहले मैं ऑलमोस्ट कोशिश करूँगा कि सारे टॉपिक्स पर मतलब टच तो कर ही जाएँ, ठीक है ना। चलिए, इसी के साथ आज का समाचार समाप्त होता है। नमस्कार, चलिए टाटा बाय।